इस वीडियो की तरफ बात करने वाले BYS vs PSVA के बीच होने वाले आज के आखिरी यानी कि पांचवें ECS T10 match के बारे में। हर एक प्लेयर का सारा इंफॉर्मेशन, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितना और बॉल करके देने वाले इस मैच का आपके लिए pitch report क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन आपके लिए कौन से ऐसे रिस्की प्लेयर होंगे जो कि आपको इस मैच में मिनी जीएल से लेकर के मेगा जीएल तक के पैसे कमाने में मदद करके दे पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में मैच जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज का ध्यान देना है, ये जो भी मैं आपको वीडियो में एक टीम बना करके देने वाला हूँ, ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम होगी। मान लो कि हमारे वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो तो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी मैं स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट सेक्शन बॉक्स से जाना, सबसे पहला आपको जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें आपको लिंक मिल जाएगा, फ्री में ज्वाइन कर लेना। आगे वाला कोई भी मैच, दस ओवर का मैच हो गया, बीस ओवर का मैच हो गया, एशिया कप का मैच हो गया, ये सारे मैचेस मैं इस समय कवर कर रहा हूं, तो ये सारे मैचेस की फाइनल टीम आपको भेज दूंगा। सबसे पहले ये जो मैच है, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं BYS की टीम के मैच जीतने के चांस है, तो BYS के प्लेयर्स को हम पूरा फोकस करने वाले सेवन और फोर का कॉम्बिनेशन या फिर छह और पांच का कॉम्बिनेशन लेकर के चलने वाले। लेकिन PSVA की टीम अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है ना, तो इनके पास बल्लेबाजों की बिल्कुल भी कमी नहीं है, यानी कि PSVA की टीम किसी भी टीम से कमजोर नहीं है, इनके पास बल्लेबाजों की बिल्कुल कमी नहीं है। जैसे मुआज हसन बल्लेबाजी में ओपनर आ रहा है, इस समय एज अ विकेट कीपर खेल रहा है और ज्यादातर मैचेस में पहले बल्लेबाजी करते हुए काफी रन बना रहा है। ऐसा नहीं है कि फ्लॉप हो रहा है और हर मैच में आपको रन बना ही रहा है, जब भी पहले बल्लेबाजी हो रहा है खासतौर पर, तो लेकर के चलना जरूरी है। यहां से देखोगे वाई हुसैन, ये भी बल्लेबाजी में ओपनर आ रहा है, ये भी जब भी इसकी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है ना, यानी कि PSVA की टीम, वहां पे बिल्कुल भी प्रेशर नहीं हो रहा, वो तेजी से रन बनाने को जा रहा है, सिर्फ दस बॉल भी खेल ले रहा है तो वहां पे कमाल की बल्लेबाजी कर दे रहा है, तीन सौ चार सौ का स्ट्राइक रेट से खेल रहा है, तो कभी भी चलेगा तो इसके दिन के हिसाब से चलेगा, लेकर के चलना है। उसके अलावा PSVA की ओर से फहद खान भी बल्लेबाजी में भी रन बना रहे हैं, बॉल से भी दो ओवर पूरा कर रहा है, बल्लेबाजी में नंबर फोर पे आ रहा है, बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा कर रहा है, बल्लेबाजी बॉलिंग दोनों चीज का मिला करके सत्तर अस्सी नब्बे पॉइंट्स आसानी से दिला करके चले जा रहा है। कभी बल्लेबाजी से तो कभी बॉल से, कहीं ना कहीं से आपको परफॉर्म करके जरूर दे रहा है। तो ये चीज को आपको फोकस करना है कि फहद खान भी इस समय काफी फॉर्म में है। उसके अलावा बॉलिंग ऑप्शन है PSVA की ओर से आखिरी वाले मैच है एम आरिफ और आर मुबासिर, दोनों में से किसी को भी ज्यादातर लोग लेकर के नहीं चले था, दोनों के दोनों को हमने लिया था, मिनी जीएल तक के पैसे कमाने में आपको मदद करके दिया था PSVA का आखिरी वाले मैच में। और एक बार फिर से मैं आपको कहूंगा PSV के पास बॉलर भी काफी अच्छे, जो तीनों बॉलर है ना, तीनों आपको बॉल से दो ओवर पूरा करेंगे।
जिसमें एम आरिफ जो है बॉलिंग से ओपन करेगा, शुरू कोर्स में बॉल करेगा पहला ओवर, तीसरा ओवर। Are Mubashir जो है ज्यादातर मैचेस में आखिरी कोर्स में बॉल कर रहा है, जैसे कि नवा ओवर हो गया, सातवां ओवर हो गया। एम और राशिद जो है कई बार शुरू में कर रहा है, कई बार बीच के ओवर्स में बॉलिंग कर रहा है। फहाद खान जो है बीच के ओवर्स में बॉल कर रहा है, जैसे चौथा ओवर हो गया, छठा ओवर हो गया। और रहीम मोहम्मद ये आपको आखिरी के ओवर्स में बॉल कर रहा है, दो ओवर पूरा कर रहा है, बल्लेबाजी में भी नंबर पांच पे आ जा रहा है। तो इस तरीके से जो सेवन प्लेयर है ना PSVA के, सातों प्लेयर काफी अच्छे हैं। ये सात में से ये पांच है जो कि आपको बॉल से दो दो ओवर पूरा कर रहे हैं, और ये सात में से ये चार है जो कि बल्लेबाजी में आपको हर मैच में रन बना करके दे रहे हैं। एम राशिद भी काफी अच्छा बल्लेबाज है, लेकिन राशिद का बल्लेबाजी क्रम काफी नीचे कर दिया गया है। मेनली यही चार आपको रन बना रहे हैं। तो ये रहेंगे PSVA। अगर आपको लग रहा है ना कि PSVA की टीम मैच हारने वाली है और अगर PSVA की टीम सेकेंड इनिंग में बल्लेबाजी कर रही है तो वहां पे वाई हुसैन फ्लॉप हो सकता है, और अगर PSVA की टीम सेकेंड इनिंग में बॉल कर रही है तो वहां पे आपको एम आरिफ और आर मुबासिर ये दोनों में से किसी एक ही बॉलर को लेकर के चलना है। अभी के लिए मैं आपको कहूंगा अगर पहले बॉल होगा तो मुबासिर को लेकर के चलूंगा, सेकंड बॉल होगा तो एम आरिफ को लेकर के चलूंगा, यानी कि टॉस के ऊपर डिपेंड रहेगा ये दोनों में से मैं किसको लूंगा। अभी के लिए मैं आर मुबासिर को लेकर के चल रहा हूं। यहां से अगर PSVA की टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो वाई हुसैन आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि PSVA की टीम मैच हारने वाली है और अगर चेस कर रही है तो वहां पे वाई हुसैन के फ्लॉप होने के चांस नाइन्टी परसेंट करीब रहेंगे, तभी PSVA की टीम वो मैच हार सकती है। वहीं सामने वाली टीम अगर मैं BYS की बात करूं जिनमें मेन बॉलर्स में राजभूषण है, दो ओवर पूरा करेगा, एस राम कुर्सी है, दो ओवर पूरा करके देने वाला है। और उसके अलावा यहां से आपके लिए काफी बड़े प्लेयर है एम आसिफ, जो कि BYS की टीम ओर से लीडरशिप करेगा, बल्लेबाजी में ओपनर आएगा। आखिरी वाले मैच 304 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करके दिया हुआ है, हर बॉल पे छक्के और चौके मार करके दिया, चेस करते हुए 131 रन के स्कोर को आसानी से चेस कर ले गए। तो एम आसिफ आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा, प्लस आपको बॉल से भी दो ओवर पूरा करेगा, आखिरी ओवर में बॉल करेगा, दसवां ओवर हो गया, आठवां ओवर हो गया, यानी कि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज करेगा। उसके अलावा यहां से सहजेब खान जो कि आखिरी वाले मैच में बल्लेबाजी में ओपनर आएगा, मेनली तीसरे नंबर का प्लेयर है, लेकिन अब इसको बल्लेबाजी में ऊपर किया गया है। आखिरी वाले मैच में फ्लॉप भी हुआ है, उससे पहले बल्लेबाजी में काफी लंबा खेला हुआ है, है ना, उससे पहले वाले में भी फ्लॉप हुआ, उससे पहले में भी बल्लेबाजी में काफी लंबा खेला, एज अ विकेट कीपर इसको कैचेस भी यहाँ पे मिले हुए हैं। उससे पहले सीजन के शुरू के हर मैच में इसने बॉलिंग से भी दो दो ओवर किया हुआ है, बल्लेबाजी में भी तीसरे पे आ रहा था। अब जो है ना यहाँ पर इसने बॉलिंग से दो ओवर पूरा किया, बॉलिंग से भले ही फ्लॉप हुआ लेकिन बल्लेबाजी से काफी अच्छी बल्लेबाजी कर दिया। अगर Shahzeb Khan as a wicket keeper ना खेल रहा हो ना तो समझ जाना कि ये बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करेगा, लेकिन अगर ये एज अ विकेट कीपर खेल रहा होगा तो वहां पे बॉल नहीं करेगा, यानी कि ईसीएन के ऑफिशियल बल्लेबाजी क्रम पे आपको ये देखना जरूरी है।
डब्ल्यू फातमी बल्लेबाजी में इस समय शुरू में हर मैच में ओपनर आ रहा था, लेकिन अब इसका बल्लेबाजी क्रम नीचे कर दिया गया, तीसरे नंबर पे आ रहा है। यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन है एस रहमान, काफी बड़े लेवल का प्लेयर है, लेकिन अभी के लिए मैं इसको लेकर के नहीं चल रहा हूँ, आखिरी के मैचेस में खेला नहीं, अगर ये खेलेगा तो बल्लेबाजी में भी पांचवें पे आ जाएगा, बॉल से भी दो ओवर पूरा करेगा, ऐसा वीसी आप इसको ले सकते हो, लेकिन अभी यहाँ पे अच्छा प्लेयर अभी खेल नहीं रहा। तो फिर खान जो कि बॉल से शुरू के ओवर में बॉलिंग कर रहा है, बॉलिंग से ओपन कर रहा है, पहला ओवर हो गया, तीसरा ओवर हो गया और मेन बॉलर है लेकर के चलने वाला। ताहा हुसैन हसन जो कि बीच के ओवर में बॉलिंग कर रहा है, चौथा ओवर हो गया, छठा ओवर हो गया, दो ओवर पूरा करेगा, जरूरी बॉलर रहेगा। अब यहाँ पे कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं, लेकिन अगर आप मिनी जीएल और मेगा जीएल के रिस्की टीम बना रहे हो, वहां पे आप एम आरिफ को ले सकते हो, ये आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा। राजभूषण ऐसा बॉलर है जो कि ज्यादातर मैचेस में एक ही विकेट ले रहा है। ऐसा राम यहाँ से सुतास अगर बॉल से दो ओवर पूरा कर रहा है और अगर BYS की टीम पहले बॉल कर रही है तो वहां पे एक अच्छा बॉलर है। लेकिन अभी के लिए मैं आपको कहूंगा कि मुबासिर और एम आरिफ में से किसी एक को ले लेना। यहां से मैं आपको कहूंगा अगर आपका मन है, अगर पीएसवी एक टीम पहले बल्लेबाजी ना करे ना, पहले बॉल करे, तो वाई हुसैन को निकाल करके आप एम आरिफ को लेकर के इस तरीके की टीम भी बना सकते हो। लेकिन अभी के लिए ओवरऑल मुझे ये मालूम है कि दोनों में से कोई एक फ्लॉप होगा तो वहां पे अगर आपने सही से रिस्क ले लिया आप आसानी से अच्छे पैसे कमा पाओगे। क्या वीसी के लिए मैं आपको सबसे तीन ही अच्छे प्लेयर का नाम लूंगा, जिनमें पहला नाम है फहाद खान का, एम आसिफ का और यहाँ से सहजेब खान का। ये तीनों प्लेयर आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के लिए नंबर वन चॉइस रहने वाले हैं, जिसमें मैं कैप एम आसिफ को लेकर के चल रहा हूं। अगर सहजेब खान एज विकेट कीपर ना खेले ना, तो यानी कि अगर आपको लग रहा है कि बॉलिंग से दो और पूरा करेगा ना, तो मैं सहजेब खान को ही वीसी लेकर के चलने वाला हूँ। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी मैं टॉस होने के बाद अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो सीधे सीधे आप कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा, फ्री में ज्वाइन कर लेना। आगे वाले मैचेस को मैं वहीं पर कवर करके देने वाला हूँ। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना।